हर रोज एक नई कहानी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूले अक्तियादी का लुद उठा रहा था और अपनी सहेलियों के साथ रहने वाली जियोती सुभा उठने के साथ खुद से बोलती है कितनी भी सुभा उठती हों फिर भी काम खतम करते करते वक्त का पता ही नहीं चलता कि कैसे गुदर जाता है काम खत्म करने के बाद ज्योती तोलिया लेकर नहाने जाती है और बाहर आने के बाद मीता उसे देख कर बोलती है गुड मॉनिंग जोती तो आज टाइम से दो गंटे पहले कैसे आ गई तेरी नाइट शिफ्ट आज जल्दी खतम हो गई क्या यार वो ना मुझे आज तेरी कुछ जादा ही याद आ रही थी इसलिए जल्दी चली आई क्या हुआ तु मुझे देख कर खुश नहीं है क्या जियोती घर आती है जहां मीता उसे बोलती है गुड इवनिंग मैं तेरा ही बेट कर रही थी तु जल्दी से फ्रेश हो जा फिर हम डिनर करेंगे आज तु इतना खुश क्यूं है कोई बात है हाँ खास बात तो है दोनों सहिलियां एक साथ एक ही प्लेट में डिनर करती है जिसके बाद दोनों बैट कर खूब सारी बाते करती है और देखते ही देखते राप की दस बच जाते है जिसके बाद जियोती बोलती है अवे मीता दस बच गए क्या बात है आज तेरी नाइट शीफ नहीं है क्या मैंने ओफिस से चुट्टी ली है आज से अगरे दस दिन क्योंकि मैं घूमने जा रही हूँ अपने आफिस टाप के साथ और तुम भी चल रही हो ये भागदोर भरी जिंदगी और काम जिंदगी पर करना है हाँ बात तो तो सही कह रही है पर जाना कहा है थिल स्रेशन और कहा हम सब हिमाचल चलेंगे कितना मजा आएगा उची- पहाडियों पर इतना कहकर दोनों सहिलियां पैकिंग करती है और अगली सुभा जियोती मिता और बाकी के लोग हिमाचल के लिए रवाना हो जाते हैं और ट्रेन में आमने सामने बैठे होने के कारण युग की नजर जियोती पर ही टिक जाती है जिसे देखकर वो बोलती है भूल गई अच्छा यह देख यह साहिल है और यह संजना और यह मेरा बैस्ट्रेंड युग और युग यह मेरी सहिली जोती ओ नाइस नेम नाइस टू मीट यू आप सर क्यों खुजा रहे हैं कोई अलरजी है क्या आपके बालों में नहीं तो वो क्या है ना आप जैसी तोड़ी ही देव में सभी हिमाचल पहुचते हैं और हिमाचल की खूबसुरत वादियों में पहाडों में खूब इंजॉय करते हैं तब ही अचानक ज्योती को जोरों की सर्दी लगने लगती है और उसे काफता देखकर युग बोलता है ज्योती तुम्हें तो ठंड लग रही है ये लो मेरी कैप पहन लो तुम्हारे कान ढके रहेंगी तो सर्दी कम लगेगी वरना तुम बिमार पड़ जाओगी युग अपने सर की कैप उतार के ज्योती को दी दीता है और ज्योती बिना देखे ज्यो के धेर से लिप्टी हुई उस कैप को पहन लेती है जिसकी थोड़ी ही देर बाल उसे जोरों की खुझली होने लगती है और वो जोर जोर से सर खुझाने लगती है जिसे देखकर उसक सहेली मीता बोलती है तो यहां सर खुजाने आई है कि हिमाचल गूमने आई है चल चलती सेलफी लेंगे अब पता नहीं यह अचानक से मेरे सर में अफरात अफरी क्यों मच रही है गुजरती समय के साथ जियोती युक के सर की खुजली को इग्नोर करते हुए उसकी तरफ आर्मी परण जाते हैं और दोनों का प्यार बढ़ने लगता है और इसी के साथ ही ज्योती के सर की जुएं भी बढ़ने लगती है जिसे देखकर उसकी सहेली मीता बोलती है orie की ने जीना हराम कर दिया लगता है जोती के सरखुजाने की बिमारी मुझे भी लग गई खुजदी ने तो रातों के नीन्ध हराम कर दी है ट्रिप खत होने के बाद सभी वापस अपनी घर आते है लेकिन जोती के सरखुजाने की बिमारी अब और ज़्यादा बढ़ चुकी थी और सर खुजाते खुजाते उसकी नाखुनों में चौर-पांच जुएं फस जाती है जिसे देखकर जियोती बोलती है और तेरी इतनी जुएं वो भी मेरे सर में तभी तो सर में तहल का मचा हुआ है क्या करूँ इससे पहले कि मीता देख ले इनको ठिकाने लगाना होगा तुम्हारा खात्मा कर देगी अब किस से बात कर रही है किसी से नहीं तुझे क्या हुआ का गई थी कुछ नहीं बजार गई थी पता नहीं मेरे सर में इतनी जुएं कैसे पड़ गई उसी की दवाई लेने गई थी आज में जुओं का नाम निशान मिटा दूंगी इनका अस् और वैसे तु अपना सर क्यों खुजा रही है कहीं मेरे सर में जुएं तेरी ही देन तो नहीं नहीं तो ये सर खुजाने की आदत तो मुझे युग के प्यार ने लगा दी कहावत नहीं सुनी क्या कि जब इंसान प्यार में होता है तो उनकी आदते एक जैसी हो जाती है वक और बरे घरों के रिष्टे को ठुकरा दिया उनमें से किसी से भी शादी होती ना तो भर-बर के सामान लाती मा जी लाई तो मैं भी बहुत कुछ हूँ और बहुत संख्या में इतना लाई हूँ कि गिंती करते करते आप ठक जाएंगी मतलब क्या कहना चाहती है तू? मुझसे पंगा मत लीजिए क्योंकि मेरे पास इतनी बड़ी सेना है जो मिंटों में तबाही मचा सकती है उन्हें मैं अपने सर माथे पर रखती हूँ हाँ हाँ बस कर अपनी उल्टी पुल्टी बाते करके ज्योती अपनी पती के साथ कम्री में चली जाती है और दोनों आधी राग तक अपना सर खुजाते रहते हैं मैं तो कोशिश करके ठक गया हूँ लेकिन ये धीट जुएं जाती ही नहीं काश इन जुओं की रोकथाम के लिए भी कोई परिवार नियोजन केंदर होता वो गुजरता है और ये सब देखकर जोती बोलती है बस बहुत हो गया योग मैंने तुमसे एक सथ चुपाया है मुझे भी तुम्हे कुछ बताना है मेरे सर में जुएं है हाँ मैं जानता हूँ और वो जुएं तुम्हें मेरी ही कैप से लग गए मुझे तुम्हें बताना चाहिए था लेकिन मैं डर गया था कि तुम मुझे छोड़ना दो दोका तुमने मुझे दोका दिया मैंने तुमसे प्यार गिया और तुमने उसका ये सिला दिया सबके बॉइफरेंग उन्हें गिफ्ट में रोस देते हैं चोकलेट देते हैं तुमने मुझे जूए दिये इतना बड़ा सप्राइज गिफ्ट मैं बरदाश नहीं कर सकती मैं तुम्हें डिवोस दे दूगी जाओ जाकर अदालत का दर्वाजा खटखटाओ पर क्या बताओगी उन्हें कि तुम अपने पती को अपने सर और अपने पती के सर में इस्तिमाल करती है जिससे दोनों की जूए नियंत्रण में आ जाती है पर थोड़े ही दिनों में उनकी जूए फिर से बढ़ जाती है और तेज खुजले के कारण जियोती के सर में बड़े बड़े घाओ बन जाते है जिसे देखकर उसकी सास मालती बोलती है बावली होगी यह क्या तेरे रोने से जुए थोड़ी ना खतम हो जाएंगे उस दिन बड़ा कहरी थी ना कि जुए तो तेरा परिवार है और बना मजाक मा जी मुझे क्या पता था कि मेरा वो मजाक इतना भारी पड़ जाएगा एक तो बिना मेरी मर्जी के ये मेरे सर में जबरदस्ती आ गई और अपनी हुकूमत चलाने लगी ये जुए किसी की सगी नहीं होती इन्हें तो बस खून पीना आता है मा जी कुछ करिये हा मा कुछ करो इन जुए ने तो मेरी नींद चैन सब कुछ लूट लिया है तू तो बोल मत नकारा निठला कहीं का और रख जनानियों की तरह जुल्फे खुद तो डूबा ही बहु को भी जुए के दलदल में ले डूबा इससे पहले कि तीसरा नंबर मेरा हो मुझे कुछ बड़ा करना पड़ेगा इतना बोल कर वो जल्दी से एक शौप पर जाती है और बोलती है ओ भाई साब जुए खतम करने के कोई बढ़िया सी दवाई हो तो दे दो ये लीजिए इस एंटिलाइस दवाई से कैसी भी जुए हो जड़ से खतम हो जाएगी इसका असर बहुत दमदार है अरे पर इसे लगाना कैसे है देखिए इसमें एक छोटी सी शीशी है इसमें जुए मारने का शैंपू है उससे आपको अपने बाल दोने है और जैसे ही आप बाल दोएगी सबी जुएं इसके असर से बेहोश हो जाएंगे जिसके बाद आप इसमें जुओ वाली कंगी से उन जुओ को साफ कर देना मालती जल्दी से उस दवाई को घर लेकर आती है और दोनों के सर में दुकानदार के कहे अनुसार लगाती है जिसके बाद उन्हें जुओ से छुटकारा मिल जाता है दिशा एक बहुत सुन्दर लड़की थी जिसकी सब बस तारीफ ही किया करते थे दिशा की शादी आयूश नाम के एक बहुत अच्छे लड़के से हो जाती है शादी के बाद दिशा अपनी सास सुधा और अपने पती दोनों का ही बड़े अच्छे से खयाल रखा करती थी पर देखते ही देखते शादी के कुछ ही दिनों बाद दिशा मोटी हो जाती है जिससे सब उस पर हसने लगती है यहां तक की उसका पती आयूश भी बुरा मत मान न दिशा पर तुम बहुत मोटी हो गई हो और इसी तरह से मोटी होती रही न तो एक दिन फट जाओगी अब आप बे मेरा मजाग बना रहे है आयूश जी मुझे आपसे यह उमीद नहीं थी अज मैं तो बस मजाग कर रहा था नराज क्यों होती हो अच्छा चलो आज मैं तुमारे ले तुमारी फेवरिट चोमेन लेकर आऊंगा अब खुश हाँ हाँ क्यों नहीं ले आपनी बीवी के लिए बढ़िया बढ़िया चीज मा के लिए क्यों कुछ लाएगा अब तो मैं बूरी हो गई हूँ ना अरे मा आप कुस्सा क्यों हो रही हो मुझे नहीं खाना कुछ भी आयोश उसको बार-बार मनाता है पर दिशा मानती ही नहीं है थोड़ी देर बाद आयोश काम के लिए चला जाता है और रात को दिशा और अपनी मा के लिए उसकी फेवरिक चौमिन और दही भल्ले लेकर आता है और बोलता है देखो मेरी जान और मा आप भी मैं आप दोनों के लिए क्या लेकर आया हूँ जो भी लाए है ना खुद ही खा लिजे मुझे नहीं खाना छोड़ दे बेटा उसका बरत है वो नहीं खाएगी हम ही खा लेते हैं पर क्यों मा अरे क्योंकि उसने आज से डाइटिंग शुरू कर दी है आज से इस घर की महरानी जी बाहर का कुछ खाएंगी नहीं और ना ही तेल मसाले वाली चीज बनाएंगी हाँ क्या दिशा तुम तो बुरा ही मान कर बैट गई जी मैं तो सुबह मजाग कर रहा था रहने दे बेटा ये बस दो दिन का ड्रामा है इसका ये भला बाहर का खाना छोड़ दे छोड़ सकती छोड़ दिया माजी अब देखना मैं कैसे पहले से भी पतली हो चाऊंगी मैं बाहर का तो क्या घर का भी कुछ नहीं खाऊंगी समझी आप अब मैं बस दूद पानी और फ्रूट्स ही खाया करूंगी देख लेना कुछ दिनों में अगर पतली नहीं होगी न तो मेरा नाम बदल देना आप इतना बोल दिशा वहां से चली जाती है और सबके बोलने पर भी वो कुछ नहीं खाती बस फल फ्रूट्स और दूद पीकर ही रहना शुरू कर देती है और सुभा शाम योग करना शुरू कर देती है देखते ही देखते कुछ ही दिनों में दिशा पतली हो जाती है और ऐसे ही एक दिन अरी बहु अब तो तू पहले की तरह पतली दुबली भी हो गई है कम से कम अब तो डाइटिंग छोड़ दे माजी आप तो रहने ही दीजिए क्योंकि अभी भी मुझे और पतला होना है अरी करम जली डंकनी और कितना पतला होना है अगर और पतली हुई ना तो एक दिन हवा में उड़ जाएगी हाँ माजी मैंने ना ठान लिया है कि मुझे पतला होना है तो मतला पतला होना है आप कुछ भी बोल लीजिए मैं खानार हर्गिस नहीं खाऊंगी दिशा मू बनाकर वहां से चली जाती है और कुछ दिनों बाद वो योग करना बंद कर देती है पर उसकी खाना खाने की आदत छोट जाती है और अब वो खाने की खुश्बू से भी दूर भागने लगती है देखते ही देखते दिशा जाडू से भी जादा पतली हो जाती है ऐसे ही एक दिन दिशा घर की सफाई कर रही होती है कि तभी सुधा वहां पास में रखा कूलर चला कर बैट जाती है जैसे ही कूलर की हवा दिशा को लगती है वो उड़ कर दूसरी साइड गिर जाती है जिसे देख सुधा तुरंत कूलर को बंद करके अपनी बभू को उठाती है और बोलती है अरी नास पीटी अगर कूलर चलाया ना तो तू उड़ गई हाँ कभी ऐसा ना हो जोर से हवा चले और तू उड़ कर कहीं खो ही जाए मा जी पहली बात तो ये कि ऐसा कभी होगा नहीं और दूसरी बात ये कि अगर हो भी गया तो आप किस दिन काम आएंगी और हां मैं ना उड़ी उड़ी नहीं थी मेरा बस पैर फिसल गया था अरी चल जूटी बड़ी आई वो मेरा पैर फिसल गया था अरी उड़ती चिडिया के पंख गिन लेती है ये सुधा ऐसे ही बाल सफेद नहीं किये हाँ अपने बभू को सुना कर सुधा वहां से चली जाती है और दिशा गुसे में अपने रूम में चली जाती है ऐसे ही एक दिन दोनों छट पर कपड़े सुखाने के लिए जाती है जहां बहुत तेज से हवा चलने लगती है और दिशा खुद को संभाल ही नहीं पाती और उड़ लगती है पर उसकी आवाज सुनकर सुधा उसका हाथ पकड़ लेती है और जैसे तैसे करके उसको अपने साथ मीचे लाती है और उसका एक दुपट्टा लेकर उसमें पथर बांद कर उसको थामते हुए बोलती है अरी ले बहु अब हर जगा मैं तो रहूंगी नहीं जो तुझे इस हवा से बचा सके इसलिए इसे अपने गले में लटका कर ही बाहर जाना हाँ पर क्यों मा जी अरी इसके वजन से तु उड़ेगी नहीं ना दिशा रोने लगती है और उस पोटली के साथ अपने रूम में जाने की कोशिश करती है पर दिशा से उस पोटली का भार उठी नहीं पाता जिसे देख सुधा उसके हाथों से पोटली छिनकर उससे बोलती है अरी अरी और कितना पतला होना है तुझे तु इतनी पतली और कमजोर हो गई है कि अब तु हवा में भी उड़ जाती है और एक पोटली उठाने तक की हैमत नहीं रही तुझ में अगर यही हाल रहा ना तेरा तो एक दिन उड़ते हुए तो भगवान के पास ही चली जाएगी हाँ दिशा अपनी सास की बात सुनकर अपने आशों को बहने से रोक नहीं पाती और वही खड़ी होकर रोने लगती है यह सब होता देख सुधा उससे बोलती है अरी बहु मैं तेरी दुस्मन नहीं हूँ मुझे भी तेरी चिंता होती है इसलिए बोल रही हूँ पतला होना अच्छी बात है पर हद से जादा अती किसी चीज़ की अच्छी नहीं है आप सही भोड रही है माजी शायद मेरे पतले होने की वज़े से ही आयू जी भी अब मुझसे तूर रहने लगे है माजी अप से मैं अपना ख्याल रखूंगी और पहले ही की तरह ही बन कर दिखाऊंगी माजी इतना बोल दिशा नाक बंद कर खाना खाना शुरू कर देती है और डाइटिंग बंद कर देती है और कुछ ही महिनों में उसकी सेहत भी बन जाती है उसकी पहले जैसे सेहत देख सब बहुत खुश होते हैं और आयुश उसको कस कर हख कर किस करते हुए उससे बोलता है जान अब तुम फिरसे मेरी पहले वाली दिशा बन गई हो अब तुमसे रोमेंस करने का अलग ही मज़ा होगा अरी थोड़ी सी शरम कर लो और नहीं कर सकते तो कम से कम दरवाजा ही बंद कर लो मा जी मुझे आज आज आपसे माफी मांगनी है और आपका शुक्रिया भी करना है आज आपकी ही वज़े से सब कुछ बिलकुल ठीक हुआ है मुझे माफ कर दीजी मैंने पहले आपकी बात नहीं मानी और बस अपनी ही मन मानी की वो सब तो ठीक है बहू पर तुझे नहीं लगता कि तू बहुत लेट माफी मांग रही है चल डर मत तेरी सास थोड़ा मखाल कर रही थी हाँ एक बार फिर दिशा पहले की ही तरह हो जाती है और अपनी गलतियों के लिए अपनी सास से भी माफी मांग लेती है और सुधा भी उसको माफ कर देती है और फिर सब एक साथ पहले की ही तरह खुशी खुशी रहने लगती हैं दोस्तो अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेर करें और कमेंट करके बताएं कि कहानी में आपको सबसे अच्छा क्या लगा